स्वागता दोस्तों आप सभी का एकार फिर से आपके अपने यूटिफ चनल सिविल गुरूजी में जिसमें बात करते हैं कम्प्रिटली सिविल इंजिनर्स के बारे में दोस्तों बहुत important topic आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ जिसमें आज बात करेंगे कि drawing को readout कैसे करते हैं या आप जो मेरे पीछे drawing देख रहे हैं इसको readout करना सीखेंगे इस drawing में इसके बाद estimation sheet बनाना सीखेंगे और साथ में bill of quantity sheet कैसे बना पाता है एक civil engineer उसके बारे में भी हम completely सिखेंगे as per schedule of rates इस drawing में ये अलग-अलग cross sections दिये गए हैं इन cross section के बारे में जानेंगे लेकिन दोस्तो बीडियो स्टार्ट करने से पहले आप बीडियो को like करें चैनल को subscribe करें और साथ में notification icon के लिए bell icon को press किजिए जिससे civil engineering से जुड़ी सभी महतपूर information ऐसे topic जिसमें हम completely बात करते हैं civil engineering की growth के बारे में वो आपको मिलते रहें इसलिए bell icon को जरूर प्रेस किजिए दोस्तो बीडियो स्टार्ट करने से पहले एक और information आप लोगों के साथ में share करने बाला हूँ कि civil guruji ने completely आप लोगों के ले www.sivilguruji.com एक website और civil guruji android application launch किया है जिसके अंदर completely corporate training course और guruji का खजाना course आप लोगों के लेकर आए हैं जिसमें अभी बहुत अच्छा discount आप लोगों के लिए चल रहा है गुरूजी coupon code के साथ अगर आप गुरूजी coupon code प्रेस करते हैं तो आपकी जो problems हैं कि आपको estimation बनाना नहीं आता, आपको bar bending schedule बनाना नहीं आता, आपको quantity survey नहीं आता यदि यदि आपको billing नहीं आता, यदि आपको auto개сть में submission drawing बनाना नहीं आता, यदि आपको 3D elevation in revit architecture बनाना नहीं आता साथ में ETAF Software में Structural Designing Analysis नहीं आता यदि आपको MSP में Project Scheduling और Monitoring करना नहीं आता तो वो Problem का Shot Out केवल एक ही जगा पर है Civil Guruji Android Application या WWR Civil Guruji Website पर आप लोगों के लिए जो Price महाँ पर दिया गया है उस Price को यदि आप Discounted Price में चाहते हैं आपको Guruji Coupon Code लगाना होगा उसके बाद आप Easily उस Course में Enroll हो सकते हैं तो यह दोस्तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तो Bill of Quantity समझने से पहले हम पहले समझेंगे कि Drawing को कैसे Readout करेंगे उससे हम Data Extract क्या करेंगे अपने Excel Sheet पर तो जैसे कि यहाँ पर एक Drawing open हुआ है यहाँ लिखा है Layout Plan of Ground Beam अब मैं क्या करता हूँ यहाँ से मैं थोड़ा सा इसको जूम करता हूँ और जूम करने के बाद यहाँ पर कुछ Data दिये गए है हम पहले उस Data को Readout करते हैं इस Data किस Format में क्या देते हैं यहाँ पर तो यहाँ पर लिखा है All Dimensions देखेंगे आप जाहन से यहाँ पर Notes में लिखा है All Dimensions are in Millimeter Unless and Otherwise specified मतलब सभी Dimension इस Drawing में Millimeter में दी गई है तब तक उसे दूसरी Unit नहीं मानना है जब तक वहाँ पर किसी और Unit में दिया नहीं हो मतलब कि आपको कहीं पर Meter लिखके दे दिया तो इसका मतलब आपको Meter मानना लेकिन यह जो Jobist सो लिखा हुआ है यहाँ पर लिखा है 2400 तो इसका मतलब कि कौन सा Unit है MM Unit है क्योंकि यहाँ पर किसी भी तरह का Unit पीछे नहीं लिखा हुआ था Drawing should to be scaled and return dimension are to be followed Drawing क्या है? Scaled की गई है इसलिए return dimension ही आपको क्या करना है? Follow करने जैसे जैसे लिखा हुआ है उसी dimension को आपको क्या करना है? Follow करना है Discrquency if any shall be clarified from the consultant before commencement of work मतलब किसी तरह का आपको issue लग रहा है किसी work के अंदर की beam का size कम है उसमें die of bar कम दी गई है उसकी placing अलग है तो आप इसके लिए काम करने से पहले execution करने से पहले structure consultant से meeting जरूर कर ले All details specification shall be as per IS code of practice मतलब कि सभी तरह की जितनी भी specification दी गई है वो Indian standard code के reference क्या धार पे दी गई है Next point is for other detail reference structure and other architecture drawing मतलब इस वाले drawing में केवल आपको drawing beam की ही जानकारी दी गई है इससे अलग आपको footing की जानकारी सुपर structure की जानकारी या किसी भी door window की जानकारी ये सभी detail आपको दूसरे जो drawing दी गई होंगी footing के drawing हो गया ground beam drawing हो गई इसके लाबा आपके super structured slab beam drawing door window drawing इसके लाबा आपका floor tiles drawing ये completed drawings होते हैं जो submission drawing बन लेकर बनता है इन सभी drawing को हम totally detailed में estimation करना सीखते है इसके बाद चलते हैं आगले point पर next point पर the drawing is to be sole property of MS the design group and should not be copied in the whole part पर किसी भी तरह पॉपी नहीं होगा इस वाले part का मतलब इस drawing को कहीं और नहीं बना सकते हैं या कहीं इसका structure नहीं बना सकते हैं क्योंकि ये एक sole property है providing slab height 3 meter मतलब कि ये जो height है इसका 3 meter हमें slab का height मतलब कहां से ये slab का height हमेशा कहां से हम provide करते है कभी भी angel से provide नहीं होता है हमेशा plinth level से लेके slab के top तक का height दिया है 3 meter साथ में दिया है angel to plinth level height is 900 mm 900 mm की दूरी हमको यहाँ पर दी गई है साथ में यहाँ पर लिगा size of beam 200 mm by 300 mm का size of beam हमें provide करना मलब cross section of the beam is 250 mm by 300 mm का हमें यहाँ पर provide करना है जैसा कि यहाँ पर beam का cross section हमें दिया हुआ है 250 mm उसका beam का क्या है विर्थ है यह beam का x direction x direction हमेशा होता है beam का विर्थ और यह beam का है y direction जो की होता है हमेशा depth of the beam जो की हमें 300 mm दिया गया है अंदर हमें reinforcement की detail दी गई है इसका मतलब देखे क्या दिया है साथ में नीचे की तरफ देखेंगे तीन बार 12 डाया जो की same एक ही position पे provide की गई है यहाँ पर लिखा है 8 डाया मतलब 8 डाया का 2 leg stir up 130 center to center इसकी complete cutting length इसका complete bill of steel बनाना हम completely सिखाते है अपने bar bending schedule पार्ट में जो की civil guru जी application पे easily available है corporate training course और guru जी के खजानक course दौनों में bar bending schedule का basic और advanced दौनों पार्ट हमने add-on किया हुआ है आगे चलते हैं यहाँ पर drawing की हमने detail तो पढ़ लिए detail पढ़ने का तब देखेंगे ड्राइंग में किस तरह से हमें यहाँ पर beam का positioning दिया गया है अब आप लोग देखेंगे यहाँ पर कुछ numbering कर दिये मैंने पहले से और यहाँ पर यह जो दिया हुआ है column से एक column के inner point से दूसरे column के inner point तक का distance होता है हमारा clear span एक column के inner point से लिखे दूसरे column का inner point clear span और एक column के middle point देखेंगी Column है इसका middle point यह होगा और दूसरे column का middle point यह होगा यहां से लेकि यहां तक का distance middle से middle का distance होता है effective spawn लेकिन हम calculate करते हैं हमेशा कहां से clear spawn से maximum case में हम क्या करते हैं calculate करते हैं अब आप लोग देखेंगे यहां पर 2500 दिया होता 2500 क्या है clear spawn यहां पर मैंने gv1 इसको लिखा क्योंकि मैं यहां पर मानता हूँ gv1 की first number की beam है मेरे building plan में यह जरूरी नहीं है यह first number की हो सकता first number के आप यह भी ले सकते हैं आपके ओपर आप कहां से इसको start करते हैं जैसे कि मैंने इस plan को solve out करना है इस वाले beam से start करते हैं तो gv1 हो गया आप इधर से start करते हैं तो यह gv1 हो जाएगा आपका तो यह कोई भी architecture structure नहीं देगा आपको आपको खुद से ही करना होता है यह positioning provide करना अब आप देखेंगे यहां पर gv1 दिया तो इसका मलग यह वाली beam साथ में आप देखेंगे यह वाली beam भी क्या है इसी के जैसा same clear response रखती है देखें इस clear response same है लग बग तो हम यहाँ पर this beam this beam and this also and this also, this also and this also आप confuse होंगे कि 3400 दिया तो 3400 तो यहां तक दिया न beam तो आपको यहाला यही तक करतम हो गया तो 1, 2, 3, 4, 5, 6 यह 6 beam कौन से हैं आपके जो GV1 specification रखती है अब आपको मैं दिखाता हूँ यहाँ पर कि हमने यहाँ पर एक Excel sheet ready की हुई है उस Excel sheet में मैंने G1 को put up कर दिया देखें कैसे put up कर दिया आप देखेंगे हाँ पर तो दोस्तो मैं दिखाता हूँ आपको number of item कहा लिखा होता है तो देखें यहाँ पर number of item है एक concept और सिखाता हूँ आपको जैसा कि मैं नीचे जा रहा था तो मेरा यह जो heading वाला part है यह नहीं दिख रहा मुझे और यदि मैं बार बार देखूं कि यह क्या लिखाता है length है, width है, height है, यह क्या लिखा है नहीं पता मुझे तो मुझे क्या करना चाहिए मुझे इसको freeze करना है freeze करने के लिए जैसे first row आपको इसको freeze करना है तो इसके नीचे वाली row को आप select कर लिजे एक बार फिर आप जाए एक्सल शीट में व्यू में और व्यू में जाने के बार freeze प्रेंस पर क्लिक कीजिए और first option पर क्लिक किया आपने तो आप देखे, यह heading हमाई साथ साथ आ रहे है हमें पता रहेगा length का है, width का है, height का है, total का है, unit का है यह वाले concept भी आपको पता होना चाहिए, basic axle में हम यह वाला part भी cover up करते है अपना इसके बाद अपना आता है length, देखे, 2.5 लिखा है, अब drawing में जाकर देखेंगे तो drawing में भी याले length कितने है, 2.5, अब देखेंगे width और height में क्या लिखा हुआ है निकालने के लिए, देखे, GV1 का यहाँ पर क्या निकल गया, volume निकल गया, यहाँ पर देखेंगे, आप यह volume find out हो गया, 1.125 cubic meter में तो यह concept हमें पता होना चाहिए, एक engineer को कि इस तरह से हम इसको drawing को solve out करते हैं इसके बाद, अब मैं आपको GB2 भी करके दिखाता हूँ, GB2 यहाँ पर 4 लिखा हुआ है, 3.4 meter इसकी length है और cross section तो same रहेगा, entire जितना भी हम यहाँ पर beam ले रहे हैं, सभी तरह के beam के लिए तो मैं चलता हूँ, यहाँ पर drawing के अंदर, drawing में आप देखेंगे GB2, तो GB2 का clear span मुझको दिया है 3400, that is 3.4 meter अब यह वाला GB2 है, तो इसका GB2 और कौन सा होगा देखें, यह भी GB2 होगा, क्यों? क्योंकि यह same positioning पर रखता है अब आप लोग देखेंगे कि जैसा face मुझे यह दिखा दे रहा है, ऐसी तो face यह वाला मेरा, तो यह भी क्या होगा? GB2 होगा मेरा क्यों GB2 होगा? क्योंकि इस वाले drawing का बीच में से हुआ है mirror, जितने लोग autocad चलाना जानते हैं, उन लोगो पता है कि एक command होते है mirror command कि इतने part को मैं क्या कर रहा हूँ, mirror कर दिया, तो यह same part यहाँ पर आएगा, तो GB2 यह भी रहेगा, GB2 यह भी तो एक, दो, तीन, चार, तो चार तरह के GB2 यहाँ पर consider किये, तो 4 यहाँ पर number of GB2 3.4 दोस्तों, आपने देखा कि किस तरह से हम पूरे estimation part को, drawing को readout करना कितना आसान कर देते हैं, आप लोगों को completely समझ में आया, यह completely पूरा lecture wise मैंने upload करा है, अपने corporate training course में, आप लोग देखेंगे, इतने सारे point यह cover किये जाते हैं, अपने corporate training course में, इसमें complete जो है, पूरे building का construction process by estimation है, इसी same drawing का मैं solve out कराता हूँ, अपने estimation part में, आप लोग देखेंगे, किस-किस part का मैंने cover up करवाया हुआ, अप चलते हैं, बिल of quantity के और, बिल of quantity में आप देखेंगे, कि यह bill of quantity का एक format है, जो कि हम यहाँ पर complete DC format को, जो हम solve out कराते हैं, तो आप लोग देखेंगे, यहाँ पर जो हमने solve out किया, वो concrete था, तो मैं concrete पर चलता हूँ, यह तो earth work है, concrete पर मैं लेकर चलता हूँ, आप लोग को, तो concrete में आप लोग देखेंगे, कि यहाँ पर completely concrete वाला part अप देखेंगे, ground beam का है, हमारा reinforce cement concrete, reinforce cement concrete में, जो हमारा drawing में हमें दिया गया है data, वो M25 concrete हमको यूज करना है, तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ, देखेंगे, 3.3 code यहाँ पर दिया गया है, तो लिखा है, hard लगती है language, क्योंकि यहाँ पर किसी भी तरह का ground beam, किसी भी तरह का footing नहीं दिया हुआ, यहाँ पर एक data दिया गया है, एक sentence लिखा हुआ है, इसको बस हमें समझना होता है, देखेंगे, इस sentence को समझने है, मैं एक दम easily करा हूँग, आप लोग को कैसे ही हम समझ सकते हैं, आ जोस्तों आपने देखा, यहाँ पर 3.3 code मैंने open किया, एक SOR में, और SOR में आप देखेंगे लिखा है, providing and laying design mix rain for cement concrete, with crushed graded stone aggregate 20 mm nominal size using batching plant transit mixture and concrete pump, in all work up to plinth level, excluding cost of formwork, की formwork की cost यहाँ पर exclude की गई है, हटाई गई है, formwork की cost किसी भी तरह के include नहीं है, मैं लग ग्रांड भी में में उसकी cost आपको अलग से लेनी है, एक बात और सुनियें, यहाँ पर लिखा, plinth level तक का पैसा है यह, और हमारा ground beam भी प्लिंथ लेवल तक ही है, plinth level से उपर हम concrete कितना भी provide करेंगे, इन ratio के साथ से, तो उसकी cost extra दीगे है, जो की 3.4 code मैं, आप लोग लिखेंगे, extra for laying PCC, RCC of any gradient superstructure, above plinth level for every floor or part thereof in addition to the rate of foundation and plinth, मला यहाँ पर plinth level से उपर हमे 97.5 रुपीज पर cubic meter extra दे रहा है, यह, SOR हमको, अब आप लोग देखेंगे कि reinforcement concrete word यूज करते है, मला RCC की बात चल रही है, ratio कौन सा यूज करा है, M25, तो इस तरह से हम अपने SOR से value को adopt करते है, आपको बीडियो अच्छी लगई हो, तो बीडियो पर like देना बिल्कूल मत भूलेगा, क्योंकि like से ही मैं समझ पाता हूँ, आपको किस तरह के topics चाहिए होते हैं, साथ मैं comment section में जाके comment जरूर कीजिए, जिससे मैं आप लोग के comment से बहुत जारा motivate होता हूँ, किसी तरह के doubt होता है तो doubt मैं यहाँ पर clarify करता हूँ आपका, और चैनल को subscribe कीजिए, क्योंकि आपको ऐसी detail wise information केवल civil engineer training institute चैनल पर ही प्राप्त होती है, अब देखें यहाँ पर M25 लिखा है, तो आपको मैं लेके चलता हूँ, अब SOA, ब्लॉफ quantity sheet पे, तो यहाँ देखेंगे 3.3 और 3.3.2 code, M25 यहाँ पर मैंने लिखा 9.638 क्यों लिखा, क्योंकि मेरा यहाँ पर answer जो आया था, आपको दिखाता हूँ, मैं यहाँ पर ground beam जहाँ मैंने solve क्या था, आप लोग देखेंगे, ground beam मैंने solve क्या था, यहाँ पर 11th number में, तो यहाँ पर 9.638 cubic meter, अब यह आया, यहाँ पर 9.638 cubic meter, rate दिया हुआ, 4298, कहाँ दिया हुआ, यह दिया हुआ, 4298, तो इस 4298 को मैंने लिख दिया, rate में, multiply क्या है, quantity, multiply भा rate, that is called amount, तो यह मेरा क्या गया, amount आगया, अब देखें दोस्तों, यह cubic meter में था, लेकिन आपने सुना होगा, अपने को पता है, यहाँ पर completely, कि एक beam को ब rate analysis, मतलब एक lever का कितना coefficient लेंगे, कितना extra charge होता है, CP and OH, contractor, profit and overhead charges क्या होते हैं, वो completely हमने quantity survey वाले पार्ट में add-on किया हुआ है, तो दोस्तों, इस वीडियो में आपने completely जाना की bill of quantity, हम drawing को read-out करने के बाद, bill of quantity कैसे बनाते हैं, should of rate को कैसे read-out करते हैं, यह completely हम अपने corporate training course म कराती हैं, साथ मैं आप लोगों के लिए मैं YouTube पर daily videos upload करता हूँ, जिससे आप लोगों को एक जानकारी मिल सके, क्योंकि इसको detail में पढ़ने का बहुत time लग सकता है, आपको लेकिन इस चीश को आसान कर दिया गया है, सिविल गुरुजी training course में, जो कि आपको download करना है, सिव पारत बंदे मातरम